चावल के आटे में मैंने इन तीन चीज़ों को मिलाकर अपने चेहरे के ऊपर लगाया। रिज़ल्ट देखकर मैं खुद सरप्राइज़ होगी, माइंड ब्लोइंग रिज़ल्ट आया है। स्किन एकदम से शाइन करने लगी है, स्किन ब्राइट दिखाई देने लग गई है। क्योंकि चावल का आटा skin whitening के लिए अच्छा होता है, ये हमारे ओपन पोर्स को मिनिमाइज़ करता है, ये हमारी स्किन को अपलिफ्ट करता है, चिकना बनाता है। इन सभी इंग्रेडिएंट को मिलाने से ये रेमेडी इतनी ज़्यादा पावरफुल हो गई है, ये हमारे चेहरे के दाग धब्बों को लाइट करेगी, हमारी स्किन को हाइड्रेशन प्रोवाइड करेगी और हमारी स्किन को डीपली मॉइस्चराइज भी करेगी, जिससे हमारी स्किन के अंदर रिंकल्स और फाइननेस डिले होंगी कम से कम चार से पाँच साल। तो देरी के बिना चलते हैं अपनी रेमेडी की तरफ। इस रेमेडी को स्टार्ट करने से पहले आप सभी को अपना एक छोटा सा इंट्रो दे दूं। मेरा नाम है SUNITA SAINI। आप सभी का आपके अपने channel beauty with nature by SUNITA SAINI में बहुत बहुत स्वागत है। कैसे हो आप सब? I hope आप सब लोग खुश होंगे। तो देरी के बिना चलते हैं अपनी इस खूबसूरत सी रेमेडी की तरफ। सबसे पहले यहाँ पर चाहिए चावल का आटा। फ्रेंड्स, मुझसे बहुत सारे लोग कमेंट करके पूछते हैं कि मैम चावल का आटा हम घर पर तैयार कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हो। मैं आपको बताती हूँ आप चावल का आटा किस तरीके से तैयार कीजिए। आपके पास जो भी चावल हो आप वो वाले चावल ले लीजिए, उसको कपड़े से पोंछ लीजिए, हमने वॉश नहीं करना, ठीक है जी। देखिए मेरे पास ये वाले चावल हैं, बासमती चावल, मैं इसी का इस्तेमाल कर रही हूँ। अब मैं इसको ग्राइंड कर लूँगी अच्छे तरीके से, बहुत ज़्यादा बारीक पाउडर बना लेना है। पाउडर बन गया है, लेकिन हमने इसको छानना है ताकि इसके अंदर कोई भी कण ना रहे। अगर इसमें कोई भी कण रह गया, जब हम अपने फेस के ऊपर चावल के आटे का इस्तेमाल करेंगे तो कहीं हमारी स्किन को रगड़ ना लग जाए, इसीलिए छानना बहुत ज़रूरी है, ठीक है जी। छान कर आप इस, इसको किसी एयर टाइट कंटेनर में भर कर रख लीजिए, ठीक है जी। अब हम बनाते हैं अपनी इस खूबसूरत सी रेमेडी को। हमें करना क्या है, सबसे पहले हमने लेना है एक चम्मच चावल का आटा। अब मैं इसमें ऐड करूँगी एक ही चम्मच एलोवेरा जेल। फ्रेंड्स, मैं मार्केट वाली एलोवेरा जेल का इस्तेमाल कर रही हूँ, आप प्लांट वाली एलोवेरा जेल का भी इस्तेमाल कर सकते हो। एलोवेरा जेल हमारी स्किन को डिहाइड्रेशन से बचाएगी, हमारी स्किन के अंदर पानी की पूर्ति बनाए रखेगी, जिससे हमारी स्किन सुपर सॉफ्ट रहेगी, प्लम्पी रहेगी, ठीक है जी। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ आधा चम्मच के करीब ग्लिसरीन। ग्लिसरीन हमारी स्किन को डीपली मॉइस्चराइज करेगी, जिससे हमारी स्किन देखने में बहुत ज़्यादा चिकनी दिखाई देगी, सॉफ्ट दिखाई देगी, मक्खन जैसी हो जाएगी इसके इस्तेमाल से हमारी स्किन। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ एक चम्मच दही का। दही भी हमारी स्किन के अंदर एंटी एजिंग का काम करेगा। फ्रेंड, यहाँ पर मैंने मार्केट वाली एलोवेरा जेल का इस्तेमाल किया था।
एलोवेरा जेल और dahi जब मिलता है तो dahi फट जाता है, लेकिन अगर आप प्लांट वाली एलोवेरा जेल का इस्तेमाल करोगे तो ये dahi बिल्कुल नहीं फटेगा। पता नहीं मार्केट वाली एलोवेरा जेल में ऐसा क्या डाला होता है कि ये फट जाता है। देखिए मेरा भी dahi फट गया है, लेकिन मैं इसको मिक्सी में चला लूँगी। मिक्सी में चलाने के बाद देखिए कितना स्मूथ पेस्ट बनकर तैयार हुआ है। फ्रेंड्स, अगर आप एलोवेरा जेल नहीं लेना चाहते तो यहाँ पर गुलाब जल भी ले सकते हो एक चम्मच के करीब। देखिए फेस पैक बनकर बिल्कुल रेडी है, बिल्कुल स्मूथ पेस्ट तैयार हुई है, बिल्कुल भी ये फटा हुआ नहीं है, देख सकते हो आप। बहुत बढ़िया पेस्ट बन गई है। इसको अप्लाई करने से पहले अपने फेस को साफ़ कर लेते हैं। फेस साफ़ हो गया है। अब हम अपना फेस पैक अप्लाई करेंगे। फ्रेंड्स, इस फेस पैक को आप हफ्ते में तीन बार लगाइए। पंद्रह से बीस मिनट इसको अपने फेस के ऊपर छोड़िए, उसके बाद सादे पानी से वॉश कर लीजिए। फ्रेंड्स, जिन लोगों की स्किन ऑयली है उनके लिए तो ये फेस पैक बहुत ही अच्छा है। जिन लोगों की स्किन ड्राई है वो इसमें ना एक कैप्सूल विटामिन ई ऑयल का या चार से पाँच बूंदे नारियल के तेल की ज़रूर ऐड करें, क्योंकि ये जो चावल हैं ये हमारी स्किन को हल्का सा ड्राई करते हैं। हमारी स्किन बिल्कुल भी ड्राई ना हो और हमें चावल के आटे के सारे गुण मिले, इसके लिए आपने इसमें थोड़ा सा ना ऑयल ऐड कर लेना है। फ्रेंड्स, आपसे यहाँ एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर किया कीजिए। आपका एक लाइक मेरे लिए बहुत ज़्यादा कीमती है। मुझे मोटिवेशन मिलती है कि मैं आप सभी के लिए और अच्छी अच्छी वीडियो बनाऊं। और अगर आप इस चैनल पर पहली बार आएँ तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिएगा और पास बने बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा, ताकि जब मैं नई वीडियो डालूँ तो उसकी नोटिफिकेशन आपको बहुत ही आसानी से मिल जाए और आप ऐसी ही अच्छी अच्छी वीडियो का बेनिफिट उठा पाएँ। फ्रेंड्स, इसके साथ साथ ये भी ज़रूर बताइएगा कि आप किस सिटी से मेरी वीडियो देख रहे हो, बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। इस रेमेडी का इस्तेमाल हर स्किन टाइप के लोग कर सकते हैं, बस वो लोग ही इसका इस्तेमाल ना करें जिनको इस फेस पैक में डाले के किसी इंग्रेडिएंट से एलर्जी है, उनकी स्किन को नुकसान हो सकता है, वरना ये हर किसी की स्किन के ऊपर गजब के रिजल्ट लेकर आएगा। ये skin whitening के लिए तो बहुत ही अच्छा है। जो लोग अपने स्किन टोन को लाइट करना चाहते हैं वो चावल के आटे का नियमित रूप से ज़रूर इस्तेमाल करें। और इसके साथ साथ फ्रेंड्स, नाइट skin care का आपने पूरा ध्यान रखना है। रात को जब भी आपने सोना है, अपने फेस को वॉश करने के बाद स्किन को मॉइस्चराइज ज़रूर करना है। चाहे वो आप एंटी एजिंग क्रीम लगाए, चाहे विटामिन सी क्रीम लगा लीजिए, चाहे विटामिन ई क्रीम लगा लीजिए, कोई ना कोई क्रीम लगाकर ज़रूर सोना है, ताकि रात को जब आपकी स्किन अपने डैमेज सेल्स को रिपेयर करे तो उसको एक हेल्पिंग हैंड मिल जाए और ये स्पीड दोगुनी हो जाए। अगर आप ऐसा करते हो तो आपकी स्किन लंबे समय तक यंग भी रह सकती है। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है फ्रेंड्स। नाइट skin care हमारी स्किन के लिए बहुत बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है।
और इसके साथ साथ आपने हरी सब्जियां खानी है, फ्रूट्स लेने हैं, पानी पीना है, बहुत भरपूर मात्रा में आपने पानी पीना है, क्योंकि इंटरनल और एक्सटर्नल दोनों मिलकर ही हमारी स्किन को खूबसूरत बनाते हैं। अगर आप ऊपर से अप्लाई करते रहो, आप बहुत सारे फेस पैक अप्लाई कर लो, बट आपको 50% रिज़ल्ट मिलेगा। 100% रिज़ल्ट के लिए आपको अपने इंटरनल के ऊपर वर्क करना है, यानी कि अपने खाने पीने का ध्यान रखना है। देखिए फ्रेंड्स, फेस पैक लग चुका है। अब मैं आपको मिलती हूँ 10 मिनट के बाद। देखिए फ्रेंड्स, 10 मिनट हो गए, मैं अपने फेस को साफ़ करके दिखाती हूँ। आप रिज़ल्ट देखिए, बहुत ही खूबसूरत रिज़ल्ट आता देखिए। अब मैं अपने फेस को वॉश करके आती हूँ और आपको दिखाती हूँ इसका फाइनल रिज़ल्ट। देखिए फ्रेंड्स, फेस को वॉश करने के बाद रिज़ल्ट बहुत ही खूबसूरत रिज़ल्ट आता है। आप इसका रेगुलर इस्तेमाल करके देखिए, आपकी स्किन बहुत ही खूबसूरत होने लग जाएगी। अब टाइम अपनी स्किन को मॉइस्चराइज़ करने का। मैं अपनी स्किन को मॉइस्चराइज़ करने के लिए अपनी ग्रीन टी की क्रीम का इस्तेमाल कर रही हूँ। आप भी फेस को वॉश करने के बाद स्किन को मॉइस्चराइज़ ज़रूर कीजिए, ताकि आपने जो फेस पैक लगाया है उसके सभी गुण आपकी स्किन के अंदर लॉक हो जाएं, यानी कि आपको आपके फेस पैक, फेस पैक के पूरे बेनिफिट मिलें। तो आप भी इस प्यारे से अमेजिंग से फेस पैक को बनाएं और अपनी स्किन को खूबसूरत ब्राइट बनाएं। तो फिर मिलते हैं हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।